हेलो फ्रेंड, आज मैं हरे प्याज का पकौड़ा बनाने जा रही हूँ। सर्दी के मौसम में हरा प्याज बहुत ज़्यादा मिलता है, खाने में बिल्कुल टेस्टी लगता है। चले देखते हैं कैसे इसे बनाते हैं। ये देखिए, मैंने हरा प्याज लिया है, बिल्कुल मुलायम देखकर लिया है। मैं इसे अच्छी तरह से साफ़ करके धोकर काट लूँगी। प्याज को पतला देखकर लें। अब मैं चना दाल ली हूँ। चना दाल को चार से पाँच घंटा फुलाकर साफ़ कर लिया है। ये देखिए, बिल्कुल फूला हुआ है। इसे दरदरा पीसना है। मैं दाल में ही पकौड़ा बनाऊंगी। ये देखिए, पीस चुका है, बिल्कुल दरदरा। अभी दिखाती हूँ। अब इसे एक बाउल में निकालूंगी। ये देखिए, अब मैं चावल का आटा डाल रही हूँ। चावल के आटा से कुरकुरा बनता है। अब मैं कटा हुआ प्याज डाल रही हूँ, हरा प्याज। दोस्तों, हरा प्याज का पकौड़ा खाने में बिल्कुल टेस्टी होता है। सर्दी के मौसम में ज़रूर बनाकर खाएं। अब मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। मिर्च को आप कम ज़्यादा कर लें अपने हिसाब से। जीरा, स्वाद के अनुसार नमक, मसला हुआ अजवाइन, इन सभी को अच्छी तरह से मिला ले दोस्तों। ये देखिए, मैंने मिला लिया है। इसे दस मिनट के लिए छोड़ दिया था मैंने। अब दस मिनट के बाद फिर मिला रही हूँ। अब ये बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। मैंने इसमें हल्का सा हल्दी भी डाली थी। अब मैं एक कढ़ाई में सरसों का तेल डाली हूँ। गैस को बिल्कुल मीडियम रखें ताकि ये भीतर तक पक जाए। हरा प्याज पानी वाला होता है, इसे मीडियम आंच पे ही बनाएं ताकि ये भीतर तक पक जाए।
इसे अच्छी तरह से उलट पलट कर बनाएं दोस्तों। गुल गुलाबी होने पे इसे मैं निकाल लूँगी। ये देखिए बन गया है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ सर्व करने के लिए। इसे गरम गरम ही खाना है दोस्तों। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है सर्व करने के लिए। ये चाय कॉफ़ी के साथ सर्व करें, बिल्कुल टेस्टी लगता है खाने में पकौड़ा सर्दी के मौसम में। Thank you.